Ayurveda home care में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हर बार की तरह आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ असरदार घरेलू उपाय। सुंदर और घने बाल हमारे व्यक्तित्व का आईना होते हैं। किसी व्यक्ति की हेयर स्टाइल उसकी सुंदरता और व्यक्तित्व में चार चाँद लगा देते हैं। लेकिन ऑफ़िस के प्रेशर और पर्सनल लाइफ के स्ट्रेस के चलते बालों का झड़ना और सफ़ेद होना बहुत आम हो गया है। लेकिन यदि आप अपने बालों की सही देखभाल करेंगे तो निश्चित तौर पर आपके बाल अच्छे रहेंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं दो एक्सरसाइज और कुछ घरेलू उपाय जिनकी मदद से आपके बाल मजबूत और घने रहेंगे। चलिए पहले बताते हैं मजबूत और घने बालों के लिए कुछ टिप्स। दरअसल हमारे बाल केरोटीन नामक प्रोटीन से बने होते हैं, यानी प्रोटीन हमारे बालों में होता है, इसलिए बालों की सेहत के लिए प्रोटीन का बहुत महत्व होता है। अंडे में प्रचुर मात्रा में protein, selenium, phosphorus, zinc, iron, sulphur और आयोडीन पाया जाता है। ये सभी बालों को झड़ने से बचाते हैं और बालों की लटों को मोटा बनाते हैं। अंडे की सफेदी में जैतून का तेल मिलाएँ एवं शहद को आपस में अच्छे से मिला लें। अब इसे समान रूप से पूरे सिर में लगाएँ और एक घंटे के लिए इसे छोड़ दें। इसके बाद इसे ठंडे पानी और शैम्पू से अच्छे तरीके से धो लें। ये रूखे और कमजोर बालों को मजबूत करने में मदद करता है। इसके अलावा अंडे में थोड़ा दूध मिलाकर गाढ़ा होने तक अच्छे से इसे फेंट लें। इस मिश्रण को बालों में एक घंटे तक लगाएँ और फिर धो लें। इससे बाल घने होने के साथ चमकदार भी होंगे। अगर बाल दो मुँहे हैं तो दो चम्मच ग्लिसरीन, एलोवेरा जेल और अंडे का पीला हिस्सा लें। इन सभी को अच्छे तरीके से मिला लें और बालों पे अच्छे तरीके से लगा लें। आधे घंटे बाद बाल आप धो लें। बालों को मजबूत और घना बनाने के लिए आंवले का प्रयोग भी बहुत फायदेमंद होता है। आंवला खाया जा सकता है और बालों में लगाया भी जा सकता है। आंवले के जूस को सप्ताह में एक बार लगाने से बाल चमकदार और मजबूत होते हैं। त्वचा के साथ साथ एलोवेरा बालों के लिए बहुत फायदेमंद है। ये बालों के सबसे बड़े दुश्मन डैंड्रफ से छुटकारा दिलाता है, जिससे बाल स्वस्थ और मजबूत होते हैं। सिर के बाल पर एलोवेरा और शहद को बराबर मात्रा में मिलाकर लगाएँ और 30 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर ठंडे पानी से इसे अच्छे तरीके से धो लें। बालों में दही का पोषण भी फायदेमंद होता है। बालों में रेगुलर दही लगाएँ और आधे घंटे के बाद शैम्पू कर लें। मेहंदी बालों के लिए नेचुरल कंडीशनर की तरह है। एक कप मेहंदी पाउडर में आधा कप दही को अच्छे से मिलाकर इसे करीब दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद इस पेस्ट को अपने सर की खाल पर लगाएँ। जब ये पूरी तरीके से सूख जाए तो इसे धो लें। इससे बाल मजबूत और घने होंगे।
केले को अच्छी तरीके से मैश करके उसमें दो चम्मच नींबू का रस मिलाएँ। बालों पर 20 मिनट तक लगाएँ और फिर बाल अच्छे से धो लें। अगर आपके बाल ऑयली हैं और डैंड्रफ भी होता है तो थोड़ा सा पका पपीता लेकर मैश करें। उसमें बेसन और एप्पल विनेगर मिलाएँ। इस पेस्ट को आधे घंटे के लिए बालों पर लगाएँ और उसके बाद शैम्पू कर लें। एक प्याज को पीसकर उसका जूस निकाल लें। अब इस जूस को बालों में लगाकर मसाज करें। फिर आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। बाद में शैम्पू से धो लें। इस उपाय को हफ़्ते में दो बार दोहराया जा सकता है। दो चम्मच पीसी हुई अजवाइन और एक कप पीसी हुई रोजमेरी को दो कप पानी में 20 से 25 मिनट के लिए उबालें। ठंडा होने पर इसे छान लें। इस छने हुए मिश्रण को बालों में डालें। डालने के बाद बालों को एक घंटे के लिए तौलिए से बांधकर रखें। बालों को इसके बाद ना धोएँ, उन्हें अपने आप ही सूखने दें। दो हफ़्ते में एक बार इस उपाय को आप ज़रूर दोहराइएगा। ये उपाय आपके बालों को चमकदार, स्वस्थ और मज़बूत रखने में मदद करेगा। अब अगर बात करें दो एक्सरसाइज की तो ये दोनों एक्सरसाइज बहुत आसान हैं। पहली एक्सरसाइज करने के लिए आप अपने बालों के नीचे की तरफ़ झटकें और फिर बालों की जड़ों में हल्के हाथों से चार मिनट तक मसाज करें। मसाज करने के लिए आप नारियल तेल, आंवला तेल, बादाम तेल या फिर किसी भी अन्य तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी एक्सरसाइज भी बहुत आसान और फ़ायदेमंद है। हेयर एक्सपर्ट्स का कहना है कि दोनों हाथों के नाखूनों को आपस में हल्का हल्का रगड़ने से बाल बहुत जल्दी बढ़ने लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं। इस एक्सरसाइज को नियमित करने से हमारे शरीर में हार्मोन्स तेज होते हैं और बाल जड़ से मज़बूत होते हैं। इस एक्सरसाइज का सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि आप इसे भरी हुई मेट्रो या बस में सफ़र करते हुए भी कर सकते हैं। और आखिर में एक ज़रूरी बात, रोज़ाना शैम्पू करने से सिर की त्वचा का प्राकृतिक तेल चला जाता है और इस तरह बाल रूखे और खराब होने लगते हैं। बालों के स्वास्थ्य और मज़बूत करने के लिए उन्हें हफ़्ते में बस दो से तीन बार धोएँ। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि हमारे बताए हुए नुस्खे अच्छे हैं और आपको फ़ायदा हो रहा है तो देखते रहिए और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। धन्यवाद।